हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे। और आज मैं एक और अच्छी वैकेंसी तैयारी करने के लिए एक और अच्छी वैकेंसी लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। अक्टूबर माह की एक और अच्छी वैकेंसी आ चुकी है। पहली ऐसी भर्ती है जो फर्स्ट अक्टूबर को इसका ऑफिशियली notification जारी हुआ है। और साथ ही आपको बता दें कि फर्स्ट अक्टूबर से ही इसके आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। भारत के सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आप लोगों के सामने इसका पूरा notification रखने वाला हूं। आवेदन कैसे करेंगे वो भी मैं आपकी पूरी डिटेल देने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक सरकारी जॉब यानी कि परमानेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। अगर आपके पास दसवीं की क्वालिफिकेशन है और आप 18 साल के हो चुके हैं तो आप ये ज़रूर देख सकते हैं। आपके पास अंतिम तारीख 24 अक्टूबर है। 24 अक्टूबर से पहले आप इसे जमा करवा सकते हैं। हम बात कर रहे हैं बीईएल की नई भर्ती के ऊपर, भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड की हम बात कर रहे हैं, जिसमें ऑफिशियली notification जारी हुआ है। खासकर उन विद्यार्थियों के लिए है जो इसके पहले से ही स्टडी कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हर रोज़ की तरह हम आपसे कहते हैं, जो विद्यार्थी नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कीजिएगा। आने वाले हर एक notification सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अंत तक बने रहिए, मैं आपको आवेदन प्रक्रिया के बारे में जानकारी दूंगा, कैसे आप लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे, कैसे इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ये देखिएगा इसका फॉर्म का प्रारूप है। अगर आपको इसका फॉर्म प्राप्त करना है तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। कमेंट के जरिए आप इसकी official website पर जा सकते हैं या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका ऑफिशियली notification का लिंक दिया जाएगा और official website का लिंक दिया जाएगा। तो चलें शुरू करते हैं notification के ऊपर। हम बात कर रहे हैं भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के ऊपर, जो भारत की एक बड़ी विकसित कंपनी है जिसने कई सारे पदों पर वैकेंसियाँ निकाली है। भारत ये देखिएगा, भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड जो भारत सरकार रक्षा मंत्रालय द्वारा भारतीय इलेक्ट्रिकल नवरत्न कंपनियों में से भारत की एक व्यवसायिक इलेक्ट्रिकल कंपनी है, जिसकी अभी वैकेंसी हुई है, जिसमें गाजियाबाद एकीकृत स्थगित आधार पर विभाग में पूर्व सैनिकों की आवश्यकता के अनुसार भर्ती निकाली गई है। इसमें देखिए हवलदार की पोस्ट है वेज ग्रुप थर्ड के अकॉर्डिंग, तो इसमें सिक्योरिटी की पोस्ट इसमें निकाली हुई है। पोस्ट कोड एक है और इसमें शिक्षक योग्यता यहाँ पे देखिएगा दसवीं बारहवीं दसवीं उत्तीर्ण होना जरूरी है। पंद्रह वर्ष से सेवा अधिकांश आपने किसी भी सिक्योरिटी गार्ड एजेंसी में जॉब की है तो आप उसका सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। अट्ठारह से अट्ठाईस साल तक का स्टूडेंट इसमें अप्लाई करेगा। इसमें देखिएगा जनरल की चार पोस्टें हैं, एससी की एक पोस्टें हैं, ओबीसी की दो पोस्टें हैं। रजिस्ट्रेशन आपको ऑनलाइन करना, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से होगा। यहाँ पे देखिए सैलरी की बात करें बीस हज़ार से सेवन पॉइंट नाइन यानी कि आपके पास अस्सी हज़ार के आसपास सैलरी होने वाली है इसमें। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, सेना लड़ाकू दस्तावेज अभ्यर्थी यानी कि ये वो स्टूडेंटों के लिए है जो स्टूडेंट आर्मी में जॉब कर चुके, सुरक्षा विभाग के अकॉर्डिंग जिनमें जॉब कर चुके और वो स्टूडेंट, वो अभ्यर्थी, वो मैन इसमें ज़रूर आवेदन कर सकता है। उनके लिए ये काफ़ी अच्छी इनवाइट किया गया है वैकेंसी के अनुसार। चयनित प्रक्रिया की बात करें, पात्र उम्मीदवार शारीरिक बल आपका फिजिकल होगा, फिर उसके लिए आपको परीक्षा देनी होगी, रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद आप इसमें चयनित होने के बाद आपको केवल गाज़ियाबाद में ही उत्तर प्रदेश में नौकरी मिलने वाली है। तो दोस्तों, प्रस्तुत किए जाने वाले दस्तावेज़ों में आपकी खुद के सत्यापन यानी कि आपके खुद के सिग्नेचर होना ज़रूरी है, तभी आप इसे फ्लिप कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप जो भी डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी लगाते हैं तो उसके साथ आपका फॉर्म डॉक्यूमेंट्स यानी कि आपके सिग्नेचर होना ज़रूरी है। हम आगे इसमें बात करें एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो एप्लीकेशन फ़ीस में जनरल और ओबीसी को तीन सौ रुपये देना होगा, जबकि एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी को जीरो रुपये किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना होगा। साथ ही हम बात करें आपके पास पेमेंट जमा करवाने के लिए स्टेट बैंक एसबीआई कलेक्शन के अकॉर्डिंग या फिर स्टेट बैंक क्लोट के अकॉर्डिंग या फिर आपके पास कारपोरेट संस्था के अनुसार कोई से भी बैंक है उसके अनुसार आप इसमें डीडी जमा करवा सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा बैंकों के अलग अलग नाम यूनिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नाम दिए हुए हैं। आप किसके ज़रिए तीन सौ रुपये से या जीरो रुपये तक पेमेंट करवाना चाहते हैं। यदि पात्र उम्मीदवार आवेदन की संख्या अधिक यानी कि होती है, आप एक से ज़्यादा इसमें आवेदन नहीं कर सकते। आप एक स्टूडेंट है तो एक ही बार आवेदन कर सकते हैं। आवश्यक के लिए आपको बुलाया जाएगा, नहीं तो आपका पेपर या आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आगे हम बात करें आपको सिलेक्शन के बारे में, कृपया सुनिश्चित करें कि आप विज्ञापन के समय और मापदंड, आयु और अनुभव और प्रमाण पत्र आदि पूर्ण रूप से आपके विज्ञापन के अकॉर्डिंग आपका सब कुछ क्लियर है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आवेदन करने वाले इच्छुक उम्मीदवार आवेदन निर्धारित प्रारूप में इसमें रजिस्ट्रेशन पोस्ट और पोस्ट कैरियर के ज़रिए आप इसे भेज सकते हैं। भेज करने के लिए आपके पास ये एड्रेस होना ज़रूरी है जिसमें आप लोग भेज पाएंगे। देखिएगा application for the post security havildar, ये इसके लिए आपको भारतीय ये एड्रेस आपको ध्यान रखना होगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, आपके सामने ये वाला एड्रेस होगा, इस ये एड्रेस आपको नोटिस करना होगा और इस एड्रेस पे आपको फ्लिप करके इस फॉर्म को भेजना होगा। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या हो तो आप सीधे कंपनी के आ, मेल के अकॉर्डिंग, एचआर डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ से संपर्क कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। आगे हम बात करें फॉर्म कैसे जमा करेंगे। फॉर्म ऑफलाइन जमा होगा। ये देखिएगा name of the post havildar security post, जिसमें आप लोग सबसे पहले अपना नाम, फादर्स नेम, परमानेंट एड्रेस, बाकी क्वालिफिकेशन, कैरियर सर्टिफिकेट, आपके पास एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट, ये सारी डिटेल आपको अप्लाई करनी होगी। करीबन दो पेज का पूरा, तीन पेज का पूरा फॉर्म है जिसे फ्लिप करके आप इस एड्रेस पे भेज सकते हैं।
यानी कि दोस्तों ये एड्रेस और फॉर्म आपको दोनों ध्यान रखने होंगे। अब सवाल ये होता है कि आपको ये फॉर्म कैसे प्राप्त करना है या फिर आपको उसके कैसे इसमें जमा करवा पाएंगे। आपको कुछ नहीं करना होगा, सबसे पहले फॉर्म निकलवाइएगा। आप ऑफिशियली वेबसाइट से फॉर्म निकलवा सकते हैं। अगर आप नहीं निकलवा पा रहे तो आप हमारे नीचे दिए हुए वेब बॉक्स में देख सकते हैं, या फिर आप हमारे Facebook Group से प्राप्त कर सकते हैं, या फिर हमारे Instagram पेज को फॉलो करें और वहाँ पे message करें। हम आपको पर्सनली message करके आपको इसका notification देंगे। साथ ही अब आपको फिर भी अगर इसमें डाउट हो, आप नहीं कर पा रहे, तो दोस्तों आप इसकी अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं Instagram के ज़रिए। और दोस्तों कैसा है, अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, वही स्टूडेंट इसमें आवेदन करेगा जिनके पास क्वालिफिकेशन है 10वीं की और सिक्योरिटी गार्ड का सर्टिफिकेट है, यानी कि एक्सपीरियंस है। जैसे कि हम बात करें जो आर्मी वगैरह में नौकरी कर चुके हैं उनके लिए ये वैकेंसी निकली हुई है। तो कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार दिल से लाइक कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।